So hello dear students, welcome to most affordable and trusted platform G Centric Education. आज हम लोग बात करेंगे Electrical Machine की। क्या Electrical Machine वाकई में इतना टफ है या इतना डिफिकल्ट है जितना हमें बुक्स वगैरह में इलोबरेट करके सिखाया जाता है? जी बिल्कुल नहीं। अगर इसको सही तरीके से, सही मायने में और एक गोल की तरह लिया जाए कि कौन सी पर्टिकुलर एग्जाम की क्या रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से अगर पढ़ा जाए तो Electrical Machine बहुत ही ज़्यादा आसान है, क्योंकि Electrical Machine is a most fundamental subject. अगर आपके फंडे क्लियर है, बेसिक्स क्लियर है, बेसिक्स में क्या चाहिए? नेटवर्क थ्योरी चाहिए। अगर नेटवर्क थ्योरी क्लियर है और जितना बेसिक्स अगर एक टीचर बहुत अच्छे से बता दे तो आपको ये सब्जेक्ट पढ़ने में बहुत मजा आएगा, क्योंकि ये सब्जेक्ट्स हम लोग डे टू डे लाइफ में बहुत ज्यादा डील करते हैं और हर एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए सब्जेक्ट्स आना बहुत जरूरी है। अगर आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की है और आप अगर टेक्निकल फील्ड में कुछ भी करना चाहते हैं, कोई से भी एग्जाम का, कोई सा भी एग्जाम उठा लीजिए, अगर किसी भी एग्जाम का आपको अगर प्रिपरेशन करना है तो उसमें Electrical Machine का वेटेज बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। तो इसको हम लोगों ने बहुत ही प्यारे तरीके से, क्रिएटिव तरीके से, जिसमें बहुत ज़्यादा थ्योरी के साथ साथ न्यूमेरिकल भी है, क्योंकि अल्टीमेटली किसी भी एग्जाम में न्यूमेरिकल लगाना पड़ता है, न्यूमेरिकल के लिए प्रॉपर थ्योरी चाहिए, प्रॉपर एक रोडमैप चाहिए, उसको हम लोगों ने बहुत अच्छे से डील किया है। तो चलिए इस लेक्चर के लिए मैंने आपके सामने पेश कर रहा हूं ट्रेलर, और ट्रेलर देखिए और अंत में ट्रेलर के जरूर कुछ बातें सुनिएगा, जहां पर इस ट्रेलर का फुल वर्जन आपको मैं ले जाऊंगा। बीएच कर्व आप बहुत अच्छे से देख चुके हैं, ठीक है, मैंने बहुत डिटेल में पढ़ाया। बीएच कर्व आपने शुरुआत यहां से करी थी, यहां से करी थी शुरुआत, ठीक है। पहली बार हम लोग अप्लाई किए तो करंट बढ़ाते जा रहे हैं, मतलब B is proportional to phi और H is proportional to current. इसको मैग्नेटाइजेशन फोर्स भी बोल सकते हैं और मैग्नेटाइजेशन करंट भी बोल सकते हैं, आई नॉट, ठीक है, जिसको आई से बहुत सारी किताबों में इसको आई करंट, एक्साइटिंग करंट से भी जाना जाता है, ठीक है। हम लोग आई नॉट से देख रहे हैं, जो आपको किताबों में आई है, आई एक्साइटिंग करंट, उस तरीके से मैंने प्लॉट कर दिया। अब देखिएगा यहां पे फ्लक्स, जब करंट थोड़ी देर के लिए इसको ओ मान लेते हैं, इसको ओ, इसको ए मान लेते हैं। अब मैं ब्लू, ब्लू कलर से क्या बनाऊंगा, फ्लक्स बनाऊंगा, ठीक है, फ्लक्स बनाऊंगा। तो फ्लक्स कहां, जब करंट कुछ पॉजिटिव वैल्यू चले गया तब क्या हो रहा है, फ्लक्स धीरे धीरे, देखिए जब करंट जीरो है तब फ्लक्स काय में है, निगेटिव में है, मतलब ये फ्लक्स निगेटिव में धीरे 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 होते जाएगा और इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर फ्लक्स जीरो होगा बट करंट का कुछ ना कुछ वैल्यू होगा। There is a no angle difference, दोनों एक ही उसमें थे, ठीक है। Non-Magnetic के लिए क्या था, फाई इक्वल टू और आई नॉट भी कहां पे, यहीं पे था, ठीक है। बट हम लोग क्या मान रहे हैं कि Magnetic Material में जबकि जो बीएच कर्व के टाइम पे लिया जाए, क्योंकि इसके पहले वाला जो बात किया वो सिर्फ मेरा फोकस किस पे था, सैचुरेशन पे, हार्मोनिक्स के ऊपर फोकस था, क्योंकि मेन सोर्स ऑफ हार्मोनिक्स क्या है, सैचुरेशन ऑफ मैग्नेटिक कोर।
So main source of harmonics क्या है? सैचुरेशन ऑफ मैग्नेटिक कोर। तो मेरा फोकस पिछले वाले जो डिस्कशन में क्या था, सैचुरेशन पे जब मैंने डिस्कस किया था, सिर्फ और सिर्फ आपको फ्लैट टॉप्ड और पिक में, ये अभी हम लोग बोल देंगे एक्सएम और एच हिस्टेरिसिस की वजह से आ रही है। अभी एच क्यों लिख रहा हूं मैं? क्योंकि मैं सिर्फ अभी मैग्नेटिक मटेरियल की प्रॉपर्टी, ठीक है, ये किसकी magnetic, magnetic property of pure magnetic material. जब मैं इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी इंक्लूड करूंगा तब ये एच हटा दूंगा, ठीक है, अभी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी चल रही है, और इसको बोलूंगा मैं आर डब्ल्यू एच हिस्टेरिसिस की वजह से, और यहां पर बोल देंगे आई जीरो वन एच, और इसके दो कंपोनेंट है I M, I M H, magnetising current इधर जा रहा है। सो ये तो सिर्फ ट्रेलर था कि किस क्रिएटिविटी के साथ आपको ये सब्जेक्ट डील किया जा रहा है G Centrick App पर। तो अभी G-Centrick App पर स्टोर सेक्शन में जाइए, उसके अंदर अपनी पर्टिकुलर ब्रांच जो कि इलेक्ट्रिकल है वो चूज करिए, डबल ई ब्रांच, अ, चूज करिए। उसके बाद Electrical Machine सब्जेक्ट के अंदर जाइए और जितने भी लेक्चर्स हैं उनको एंजॉय करिए मोस्ट अफोर्डेबल प्राइस में, ठीक है।